गूर्ड मॉर्निंग विद कामिनी खना में मैं कामिनी खना आप सभी सुन्दर रती सुन्दर दोस्तों के साथ मित्रों के साथ साहिलियों के साथ सुबा सुबा कितनी प्यारी सुबा है इतनी बरसात हो रही है बंबई में और पीछे तो लगातार बारिश हो रही थी अब थो कभी सर्दी हो जाती है कभी गर्मी हो जाती है कभी तवियत खराब लगती है कभी कुछ होता है तो हर चीज के अच्छे बुरे गुण हर इंसान में भी होते हैं रितू में भी होते हैं पंच्यों में भी होते हैं और पूरी स्रिष्टी ही एक अच्छे और बुरे तमो गुण रजोगुण सतोगुण सभी से चल रही है और फिर हम बोलते हैं कि क्या हर चीज की बुराई का ही ध्यान रखा जाए उसकी अच्छाई को ना देखा जाए तो बारिश नहीं होगी तो भूके मर जाएंगे धान नहीं होगेगा और अगर कभी-कभी ऐसा भी होगा जादा बारिश होगी तो प्रलय आ जाएगी जादा बारिश होगी तो बहुत-बहुत जादा नदियां बढ़ जाएंगी और पूर आ जाएंगे और बहुत जादा धान नश्ट हो जाएगा ऐसा भी हो सकता है और ज्यादा बारिश होगी तो नुकसान भी हो सकता है कभी भीग जाएंगे तो जुकाम भी हो जाएगा थंड भी लग जाएगी निमूनिया भी हो सकता है लेकिन अगर बारिश नहीं हुई तो क्या होगा तो हर चीज में एक अच्छाई एक बुराई ऐसा कुछ नो कुछ तो छुपाई होता है हम किसी इनसान के भी बात करें तो अगर हम उसकी अच्छाई का वेट ना करें जैसे हम बारिश का वेट करते रहते हैं किसान बारिश का वेट करते रहते हैं तो मगर उसकी अच्छाई का वेट ना करें हम सिर्फ उसकी बुराई को देखके उससे पीछे हड़ जाएं तो शायद हमको लैक कर जाएंगे जिन्दगी में हमको जो उससे लाब भी मिलने वाला था या उसकी जो पॉजिटिविटी वाला जो कोना था हिस्सा था जो हमको शा अब ही क्यों होते हैं कुछ अच्छाईयां होती एज थोड़ा सा ज्यादा देखना चाहिए थोड़ा सा अच्छाईयों को आगे रखना चाहिए बुराईयों को कैसे करना यह शीखना चाहिए ठीक है ना आज के लिए इतना काफी फिर भी विलूंगी good morning with कामी निकना में तब तक के लिए आप कामी नहीं करना को आशिरवाद दीजिए और धन्यवाद कहती हूं मैं God bless you take care and goodbye